खबर Samay Jagat में आपका स्वागत है। मैं हर्षिता जौहरी। आई नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों पर। मंडला मंडला के नैनपुर में दो दिन पहले युवती की जघन्य हत्या के मामले को नैनपुर पुलिस ने पर्दाफाश कर लिया है, जहां तीन नवयुवकों को, जिसमें दो नाबालिग हत्यारों को नैनपुर पुलिस ने गिरफ्तार करने में सफलता पाई है। नैनपुर में दो दिन पहले ही शमशान घाट के पीछे थावर नदी में एक युवती का शव तैरता मिला था, जिसकी सूचना पर मौके पर पहुंचकर पुलिस ने शव को बाहर निकालकर पीएम के लिए पहुंचाया, जिसकी शिनाख्त चंदा राय नैनपुर का होना पाया गया। पुलिस की जांच में युवती की हत्या गले में धारदार हथियार से करना पाया गया, जिसकी विवेचना में उसी मोहल्ले के तीन युवक, जिसमें दो नाबालिग हैं, को गिरफ्तार किया गया। जानकारी में बताया गया कि इन तीनों ने युवती के साथ रात में शराब पी और वहीं किसी बात पर गहरा विवाद हो गया, जिसके चलते तीनों ने मिलकर युवती के गले में तेज धारदार हथियार से वार कर युवती को खत्म कर दिया और वहीं घटनास्थल के करीब नदी में उक्त लाश को फेंक दिया, जिसे पुलिस ने दूसरे दिन जब्त कर कार्यवाही की। दो दिन में इस मामले का पर्दाफाश हो जाने से नगर में भय का जो माहौल था वह शांत हुआ। खबर Samay Jagat के लिए मंडला से निकेत श्रीवास्तव की रिपोर्ट।
पर Samay Jagat, एक संदेश पूरा देश।
एक आगाज सच दिखाने का, हम हैं आपकी आवाज।